BHU Banaras Hindu university के UG and PG यानी अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट के फॉर्म्स निकल गए हैं। BHU schools के फॉर्म एक महीना बाद निकलेगा। banaras hindu university 1916 में सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनी थी। अपने देश के आज़ादी से पहले से BHU central university हो गई है। लगभग 103 साल हो गई है सेंट्रल यूनिवर्सिटी बने हुए। BHU अपने देश की टॉप 10 यूनिवर्सिटी में से एक है। टॉप 10 यूनिवर्सिटी में क्या आपको पता है कि अपने देश में टॉप 10 यूनिवर्सिटी कौन कौन से हैं? JNU Jawaharlal Nehru university Kanhaiya Kumar वाला टॉप 10 में से है। AMU Aligarh Muslim university top 10 में है। दिल्ली यूनिवर्सिटी DU top 10 में है। यादवपुर यूनिवर्सिटी कोलकाता टॉप 10 में है। हैदराबाद यूनिवर्सिटी टॉप 10 में है। Anna university, Indian Institute of Science Bangalore, Banaras Hindu university top 10 university में से है। ये रैंकिंग पिछले साल HRD ministry ने रिलीज किया था और टाइम्स ऑफ इंडिया ने 2018 में पब्लिश किया है। आप लोगों को एक मजेदार इंफॉर्मेशन देता हूं। आप जैसे BHU का वेबसाइट ओपन करेंगे bhu.ac.in, तो होम पेज पर लेफ्ट कॉर्नर पर महामाना पंडित मदन मोहन मालवीय जी का तस्वीर लगी होगी। पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने एक संदेश दिया है, इसको इंग्लिश और हिंदी दोनों में लिखा हुआ है। बहुत अच्छी संदेश है। जैसे BHU को वेबसाइट ओपन करेंगे तो आपको ये मैसेज पहले आपको मिलेगा पढ़ने को। बहुत अच्छी मैसेज है, इसमें लिखा है, आपको मैं बताता हूं क्या लिखा है, ध्यान दीजिए और पंडित जी का संदेश को देखिए। भारत केवल हिंदुओं का देश नहीं है, बल्कि यह देश मुस्लिम, ईसाई और पारसियों का भी है। देश तभी तरक्की करेगा, तभी विकास करेगा और शक्ति प्रदान करेगा जब विभिन्न समुदाय के लोग परस्पर प्रेम और भाईचारे के साथ जीवन व्यतीत करेंगे। तब पंडित जी कह रहे हैं, यह मेरी इच्छा और प्रार्थना है कि प्रकाश और जीवन का यह केंद्र जो कि अस्तित्व में आ रहा है वो ऐसे छात्र प्रदान करेगा जो अपने बौद्धिक रूप से संसार के दूसरे श्रेष्ठ छात्रों के बराबर होंगे, बल्कि श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे, अपने देश से प्यार करेंगे और परमपिता के प्रति ईमानदार रहेंगे।
पंडित मदन मोहन मालवीय जी कितने अच्छे संदेश दिए हैं। पंडित जी ने कितने अच्छे शब्द कहे हैं अपने देशवासियों के लिए, इसलिए इनको महामाना कहा जाता है। महान मन वाले, महान विचार वाले, बहुत उच्च और उदार मन वाला, बड़े दिल वाला महामाना पंडित मदन मोहन मालवीय जी का ये संदेश आप दोनों वेबसाइट पे होम पेज पर देख सकते हैं, bhu.ac.in और bhuonline.in। और इंग्लिश हिंदी दोनों भाषाओं में ये संदेश आप दोनों वेबसाइट पे देख सकते हैं। जैसे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में मुस्लिम का Reservation नहीं है, वैसे ही काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदू का Reservation नहीं है। दोनों भारत सरकार की यूनिवर्सिटी है, सारे देशवासियों के लिए ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनी है। BHU यानी banaras hindu university के फॉर्म्स निकल गए हैं। banaras hindu university में अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट के फॉर्म्स निकल गए हैं। जो कैंडिडेट, जो स्टूडेंट्स इंटरमीडिएट कर चुके हैं या इस साल इंटरमीडिएट के एग्जाम दे रहे हैं, वो स्टूडेंट्स अंडर ग्रेजुएट के फॉर्म्स अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन को ही अंडर ग्रेजुएट कहा जाता है। अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं BA, BSc, BCom, BEd, bachelor of vocational studies, BA LLB इत्यादि। और भी बहुत सारे प्रोफेशनल कोर्सेज हैं जो कि आप इंटरमीडिएट के बाद अप्लाई कर सकते हैं BHU में। गांव के भाषा में लोग कहते हैं कि इंटर के बाद ग्रेजुएट में अप्लाई कर सकते हैं BHU में। banaras hindu university में पोस्ट ग्रेजुएट का भी फॉर्म निकल गए हैं। पोस्ट ग्रेजुएट courses ग्रेजुएशन करने के बाद होता है। पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज है MA, MSc, MCom, MEd, LLM, MCA, MBA इत्यादि। इस वीडियो में मैं आपको फॉर्म भरने के लिए प्रोसेस बताऊंगा, बेसिक प्रोसेस बताऊंगा। फॉर्म भरने के लिए क्या क्या ज़रूरी है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है आपको, लास्ट डेट कब है फॉर्म भरने का, एग्जाम सेंटर कहां कहां होंगे, किस स्टेट में होंगे, Reservation पॉलिसी क्या है। अगले वीडियो में फॉर्म अप्लाई करने का डिटेल में बताऊंगा आपको। इस वीडियो में इंपॉर्टेंट प्रोसेस आपको मैं बताता हूं, देखते रहिए, इस वीडियो को पूरा देखिए। मेरे इस चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे आपको नई नई जानकारी आसान भाषा में मिलती रहे। धन्यवाद आपका।
आपको अपने क्रोम ब्राउजर पर लिखना है bhuonline.in। ये वेबसाइट है फॉर्म अप्लाई करने का, ये होम पेज है फॉर्म अप्लाई करने का। इस पेज पे थोड़ा नीचे देखेंगे तो आपको दो लिंक दिखेंगे, दो कत्थी कलर के बॉक्स दिखेंगे। पहला बॉक्स है अंडर ग्रेजुएट के लिए, मतलब BA, BSc, BCom, BA LLB, BEd इत्यादि के लिए। दूसरा बॉक्स पोस्ट ग्रेजुएट के लिए है, मतलब MA, MSc, MCom, MBA, MCA etcetera के लिए है। आप अगर अंडर ग्रेजुएट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो क्लिक करें यहां पर जहां लिखा है अप्लाई फॉर एडमिशन। क्लिक करने के बाद ये पेज खुल जाएगा। यहाँ पर लिखा है इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन, मतलब आपको अप्लाई करने से पहले ये सब तैयार करके रखना है, उसके बाद ही अप्लाई करना है। ध्यान देने वाली बात है, ये सब आपके पास होगा तभी अप्लाई कर सकते हैं फॉर्म को BHU में। ईमेल आईडी होना चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए आपके पास, स्कैंड फोटो होना चाहिए, 100 KB से कम होना चाहिए, स्कैंड सिग्नेचर होना चाहिए, वो भी 100 KB से कम साइज का होना चाहिए। आइडेंटिफिकेशन डॉक्यूमेंट यानी पहचान पत्र, जैसे आधार कार्ड या पासपोर्ट या वोटर आइडेंटिटी कार्ड या बैंक पासबुक जिस पे फोटो भी हो, ड्राइविंग लाइसेंस या पैन कार्ड या एडमिट कार्ड भी 12वीं का हो तो काम चल जाएगा। फिर से मैं आपको बताता हूं, पहचान पत्र के लिए आपका अगर 12वीं का एडमिट कार्ड है आपके पास वो भी चल सकता है आइडेंटिटी प्रूफ में, 12वीं का एडमिट कार्ड। टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है आइडेंटिफिकेशन के लिए। लास्ट में application fees के लिए ATM card या नेट बैंकिंग या क्रेडिट कार्ड होना चाहिए। अगर आपके पास ये 6 चीजें हैं तो आप राइट साइड पे एक बॉक्स है, उस बॉक्स में एक लिंक है रजिस्टर योरसेल्फ। रजिस्टर योरसेल्फ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद फॉर्म ओपन हो जाएगा, फॉर्म खुल जाएगा। जहां भी लाल रंग होगा उसमें इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको देना ही होगा, मतलब लाल रंग के कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन लिखा हो वहां पे डिटेल भरना आपको जरूरी है, कंपलसरी है, वहां पे आपको डिटेल भरना ही भरना है, कुछ ना कुछ भरना है। ऑनलाइन ही फॉर्म भरा जाएगा, ध्यान रखिएगा सिर्फ ऑनलाइन ही फॉर्म भरना है। 5 स्टेप में आपको फॉर्म भरा जाएगा, 5 स्टेप्स में। स्टेप 1 में रजिस्ट्रेशन करना है, मतलब मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी वेरीफाई करना है। दूसरे स्टेप में पहचान पत्र का डिटेल देना है, मतलब एडमिट कार्ड 12वीं का या आधार कार्ड का डिटेल भरना है। तीसरे स्टेप में आपको कोर्स से रिलेटेड डिटेल भरना है, कौन से कोर्स में अप्लाई करेंगे उसको सेलेक्ट करना है। चौथे स्टेप में कैंडिडेट का फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है और लास्ट में पांचवें स्टेप में कंफर्मेशन बटन दबा के, कंफर्म बटन दबा के क्लिक करना है, एप्लीकेशन फॉर्म का पेमेंट करना है। पांचवें स्टेप में पेमेंट में कैंडिडेट के सुविधा के लिए दो ऑप्शन दिए गए हैं। आप लोग ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, जिसके पास ऑनलाइन सुविधा नहीं है वो HDFC bank में जाकर कैश जमा कर सकता है। कंफर्म करने के बाद ऑप्शन पूछेगा कि आप पेमेंट ऑनलाइन करेंगे या चालान से पेमेंट करेंगे। अगर चालान से सिलेक्ट करेंगे तो आपको चालान प्रिंट करना पड़ेगा और चालान प्रिंट करके HDFC bank में जाकर जमा करना पड़ेगा कैश। ये रहा आपका फॉर्म अप्लाई करने का तरीका। ज़्यादा डिटेल में फॉर्म अप्लाई करने का तरीका अगले वीडियो में मैं बताऊंगा। इसमें सिर्फ मैंने इंपॉर्टेंट स्टेप्स ही आपको बताएंगे। ज़्यादा डिटेल आपको चाहिए अप्लाई करने का तो नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखें मेरा। इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट बातें एडमिशन के लिए। पांचवें स्टेप के बाद यानी पेमेंट के बाद भरे हुए फॉर्म्स को प्रिंट कर लें। एग्जाम दो मोड में होंगे, ध्यान दीजिए, एग्जाम दो मोड में होंगे, ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड होंगे। फॉर्म भरते ध्यान रखिएगा कि आपको एग्जाम कंप्यूटर से देना पसंद करना है या OMR sheet को फिल करना पसंद करना है। ऑनलाइन में कंफर्टेबल है या ऑफलाइन में आप कंफर्टेबल है, चॉइस आपके हाथ में है। एडमिट कार्ड एक सप्ताह पहले आएगा, मतलब एग्जाम का जब डेट होगा उससे एक सप्ताह पहले आएगा। आपको अलर्ट मैसेज मिलेगा आपके ईमेल और मोबाइल पे। एडमिट कार्ड ऑनलाइन ही डाउनलोड करना पड़ेगा, आपके मोबाइल पर SMS आ जाएगा कि एडमिट कार्ड डाउनलोड करें। आपके मेल पर भी मैसेज आएगा कि एडमिट कार्ड डाउनलोड करें। आप बिल्कुल अलर्ट रहिएगा, मोबाइल और ईमेल दोनों चेक करते रहिएगा एग्जाम के एक सप्ताह पहले। My dear friends, important चीजें जरूर याद रखें। CBT मतलब कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम हर राज्य में होगा। ध्यान देने वाली बात है, आप जहां के रहने वाले हैं वहां पर BHU का एंट्रेंस टेस्ट होगा आपके सुविधा के लिए। CBT online exam 30 राज्यों में होगा, 30 स्टेट्स में एंट्रेंस एग्जाम होगा। ऑनलाइन एग्जाम आपके देश में 115 शहरों में होगा, जबकि OMR based exam, जिसको ऑफलाइन एग्जाम कहते हैं, हाथ से OMR sheet को गोला बनाना होता है। ये एग्जाम सिर्फ 45 शहरों में होगा, 45 शहरों में होगा, 45 शहरों में ही होगा। 27 राज्यों में ऑफलाइन एग्जाम होगा। आपके दोनों हाथों में लड्डू है, ऑनलाइन और ऑफलाइन पूरे देश में होगा, आपके नज़दीकी शहरों में होगा। लास्ट डेट ध्यान रखिएगा, लास्ट डेट है फॉर्म भरने का 6 मार्च। याद रखिएगा, आपके पास सिर्फ 20 दिन है आज से। application fees है मात्र 600 रुपीज जनरल कैंडिडेट के लिए और 300 रुपीज है ST, SC, PWD और हैंडीकैप के लिए। आपके लिए एक ऑफर भी है, अगर आप एक से ज़्यादा कोर्स के लिए अप्लाई करना चाहते हैं, जैसे दूसरा, तीसरा, चौथा या जितना भी कोर्स है उसमें भी आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो आपके लिए ऑफर है। हर एक नया कोर्स के लिए, प्रत्येक कोर्स के लिए आपको 300 रुपीज़ जनरल कैंडिडेट को देना होगा और मात्र 150 रुपया SC ST handicap के लिए है। हैंडीकैप को 150 रुपीज़ ही देना होगा। ये छूट तभी मिलेगा जब आप सेम ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर देंगे, इस्तेमाल करेंगे प्रत्येक कोर्स के लिए, तभी आपको ये छूट मिलेगा। मतलब आपको मोबाइल और ईमेल सेम देना पड़ेगा, तभी ये ऑफर आपको मिलेगा। दूसरी कोर्स, तीसरी कोर्स के लिए आपको मात्र 300 जनरल कैंडिडेट्स के लिए है और 150 SC ST handicap के लिए है। अब आते हैं Reservation पर। कितना Reservation है BHU में, ये जानना बहुत ज़रूरी है। SC का 15% Reservation है और ST का 7.5% Reservation है। OBC non creamy layer का 27% Reservation है। पर्सन विथ डिसेबिलिटी मतलब हैंडीकैप के लिए 5% सीट रिजर्व है। और EWS economically weaker section के लिए हाल ही में 17 जनवरी 2019 को 10% Reservation की चर्चा हुई है और बिल भी पास हुई है। ये है notification number department of higher education का, MHRD government of India का। बट EWS के Reservation के लिए BHU ने सीट्स एलोकेट नहीं की है अभी तक। इकोनॉमिकली कमजोर वर्ग के लिए कंप्लीट डिटेल bhuonline.in पर वेबसाइट पर नोटिफाई किया जाएगा। आप मेरे चैनल से जुड़े रहें, मैं आपको अपडेट दूंगा कि जो जनरल कैटेगरी का 10% Reservation हाल ही में इस सरकार ने पास किया है उसका क्या पॉलिसी है, कैसे आप उसको अवेल कर सकते हैं। तो मेरे चैनल से जुड़े रहिएगा, मैं आपको Reservation का सारा डिटेल देता रहूंगा। पूरा डिटेल आना बाकी है, आपको इंफॉर्मेशन दिया जाएगा। आपको BHU से रिलेटेड और फ्यूचर इंफॉर्मेशन से रिलेटेड आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और फर्दर इंफॉर्मेशन मिलता रहेगा। अपडेट आप तक मैं पहुंचाता रहूंगा और भी courses के लिए वीडियो बनाऊंगा। आपको किस कोर्स का वीडियो देखना है कमेंट करके आप बता सकते हैं, मैं उस कोर्स के लिए वीडियो आपके लिए बनाऊंगा। एप्लीकेशन फॉर्म कैसे अप्लाई करना है उसका भी डिटेल अगले वीडियो में ज़रूर आपको मिलेगा। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। आप एक लाइक बटन को प्रेस करके मुझे मोटिवेट करें और अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। आपको इस चैनल पर पढ़ाई लिखाई से संबंधित वीडियो मिलती रहेगी। आपकी उज्जवल भविष्य की हम कामना करते हैं। हम हैं राही ज्ञान के, फिर मिलेंगे चलते चलते। तब तक के लिए you take good care of yourself and bye. जय हिंद।
मेरे इस चैनल को सपोर्ट करें, सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे आपको नई नई जानकारी आसान भाषा में मिलती रहे। धन्यवाद आपका।